हेलो दोस्तों, Aparna's home and life में आप सभी का स्वागत है। Hope all are doing good. और आज मैं शेयर करूंगी homemadeghee, उसी के साथ कुछ आज spices मैंने बनाए थे वो, और मैं मंथली ग्रॉसरी शॉपिंग कैसे प्लान करती हूँ, लिस्ट कैसे बनाती हूँ, और idili rawa यूज़ करके आप idli batter कैसे रेडी कर सकते हो वो भी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरे लास्ट vlog में मैंने सोकिंग तक का प्रोसेस शेयर किया था, अभी क्विकली मैं उसको रिपीट कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक कप उड़द की दाल ली है, उसको अच्छे से वॉश करके पानी में सोक किया है। उसमें डाले हैं थोड़े से मेथी दाने और इसको हमें four to five hours soak करना है। और दूसरे पतीले में मैंने लिया है फोर कप्स ऑफ idili rawa, यानी वन कप उड़द दाल के लिए फोर कप्स ऑफ idili rawa, ये मेजरमेंट है, और थ्री फोर्थ कप पोहा। तो ये idili rawa मैं इंडियन स्टोर से ही ले आई थी, लक्ष्मी ब्रांड का है ये, आपको मिल जाएगा वहाँ पे। और अभी मैंने सिर्फ उड़द की दाल को ही सोक किया है और idili rawa को अभी हमें सोक नहीं करना है। और अभी उड़द की दाल को भीग के फाइव आवर्स हो गए हैं, तो अभी मैं उसे ग्राइंड करूँगी। तो उससे पहले मैं idili rawa में पानी डाल के उसको सोक करने रख दूँगी। और पोहा भी मैंने भिगो दिया है। और अभी उड़द के दाल को भी हम ग्राइंड कर लेंगे। तो एक सॉफ्ट और फ्लफ़ी सा बैटर रेडी है। उसमें डाला है मैंने एक स्पून शक्कर। शक्कर से अच्छा एक टेस्ट भी आएगा और फर्मेंटेशन में भी हेल्प होगा। और अभी उड़द के बैटर में idili rawa जो हमने पानी में सोक करके रखा था, बस उसे हमें ऐसे स्क्वीज़ करके उसमें डालना है। उड़द, जो idili rawa है उसको हमें ग्राइंड नहीं करना है। तो ये बहुत ही इजी प्रोसेस है। अगर आपको सिर्फ इडली खाने का मन है तो आप ऐसे बना सकते हो, क्योंकि इस बैटर से डोसा नहीं बनेंगे, सिर्फ इडली बनेंगे। तो बस मैंने idili rawa को और उड़द के बैटर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और मैंने पोहा को भी ग्राइंड करके इसमें ऐड कर दिया था। अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है और मैं अवन में इसको रख दूंगी लाइट ऑन करके। और ये बहुत ही अच्छे से फर्मेंट हुआ था, देखिए। और ये महाशिवरात्रि का दिन था, तो हम मंदिर जाने के लिए रेडी हो गए थे। और ये मैंने नए चप्पल पहने थे, कोल्हापुरी चप्पल। जब हम इंडिया में कोल्हापुर गए थे तो वहाँ से मैंने लिया था और फर्स्ट टाइम ही मैंने इसे ट्राई किया था और बहुत अच्छे लग रहे थे। तो अभी हम मंदिर जा रहे हैं।
और दर्शन अच्छे से हो गया था, मंदिर में हम थोड़ी देर बैठे थे और वहीं पे पास में एक इंडियन स्टोर है, वहाँ से हमें कुछ आद लेनी थी, दो तीन चीज़ें, तो वहीं से हमने ले ली और फिर वहाँ से हम घर गए। और फिर डिनर में मैंने आज इडली बनाया था, उसी के साथ सांभर। तो देखिए ये बैटर बहुत ही अच्छे से फर्मेंट हो गया था। अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी और हम अभी इडली बनाएंगे। तो यहाँ पे इडली प्लेट में मैंने घी लगा दिया है और फिर इडली बैटर उसमें पोर करके मैं इसको स्टीम करने रख दूँगी। और बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी से इडली बने थे। आप चाहो तो ऊपर भी आप घी का एक लेयरिंग कर सकते हो। अभी हम तुरंत खाने वाले थे इसलिए मैंने नहीं किया, पर अक्सर मैं बच्चों को देते वक्त या आप जब स्कूल के टिफ़िन के लिए आप पैक करते हो तो आप घी लगा के दोगे तो वो ड्राई नहीं होंगे। और बहुत ही यमी ये इडली बने थे और सांभर के साथ हमने डिनर एंजॉय किया। किस किस को इडली सांभर खाना पसंद है मुझे कमेंट्स में बताना। तो चलिए अब बनाते हैं बटर। तो यहाँ पे मैंने अनसॉल्टेड बटर लिया है। तो दो पैक मैंने यूज़ किए हैं, उसके अंदर टोटल एट क्यूब्स थे ऐसे छोटे छोटे। तो इसको मैंने एक कढ़ाई में ले लिया है। इसको हम अच्छे से मेल्ट होने देंगे पहले और फिर थोड़ी देर बाद ये जो आप सफ़ेद देख रहे हो वो सारे मिल्क सॉलिड्स हैं। जैसे ही ये बॉईल होता रहेगा सारे जो मिल्क सॉलिड्स हैं वो नीचे जाके बस जाएंगे और धीरे धीरे घी क्लियर होता जाएगा। और अभी घी जो है ऑलमोस्ट क्लियर हो गया है और अभी मैं उसे थोड़ा डार्क होने दूंगी क्योंकि एकदम सफ़ेद वाला घी मुझे पसंद नहीं है। मैं थोड़ा उसको डार्क बनाती हूँ। तो अभी नीचे का जो सॉलिड है थोड़ा सा डार्क हो गया है। अभी मैंने उस पर पानी का एक छिटका मारा है और मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। पानी को ऐसे स्प्रिंकल करने से जो घी है उसका टेक्सचर बहुत ही ऐसे ग्रेनी सा आएगा। और तो घी जो है वो बनकर रेडी है। उसका जो टेस्ट और टेक्सचर दोनों भी बढ़िया था और दो पैक मैंने यूज़ किया था, उसमें इतना घी निकला। और मैंने आज टोमेटो राइस बनाया था, मुझे उसको हीट अप करना था, इसके लिए मैंने उसी कढ़ाई में डाल के उसको गर्म कर लिया था। और ये घी रेडी है ठंडा होने के बाद। और आज लंच रेडी था तो मेरे पास और टाइम था तो सोचा कुछ स्पाइसेस बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने धनिया और ज़ीरा का पाउडर बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने धनिया लिया है, उसको अभी मैं साफ़ कर दूँगी और फिर दो तीन मिनट ऐसे ही ड्राई रोस्ट करके उसका एक मैं दरदरा सा पाउडर बना दूँगी। ये जो पाउडर है मैं फ़र्स्ट टाइम ही घर पे बना रही हूँ। इससे पहले तक तो मैं शॉप से ही रेडीमेड वाला लाती थी, पर सोचा चलो इस टाइम बना के देखते हैं, इसलिए मैंने ग्रॉसरी में धनिया ज़्यादा भी लिया था। तो अभी मैंने उसको बस दो तीन मिनट ड्राई रोस्ट किया है और ठंडा होने के बाद हम इसको क्रश कर लेंगे। और ये क्वांटिटी मुझे कम लगी तो फिर इसके बाद मैंने इसको और रिपीट किया और बस उसी तरह मैंने ज़ीरा को भी साफ़ कर लिया था और दो तीन मिनट अच्छे से भून के फिर उसको भी ठंडा होने के बाद मैंने पाउडर्स बना लिए थे। और साथ ही साथ अगर कोई ग्रॉसरी में ख़त्म हो जाता है तो तुरंत ही मैं एक पेपर में उसको नोट डाउन कर लेती हूँ। और मैंने ऐसे पेपर के जो कटिंग्स हैं वन्या के स्कूल से आते हैं ना, वो जो यूज़ कर लेती है उसका बैक साइड प्लेन रहता है, तो उनको मैंने ऐसे कट करके रख लिया है। और एक पेन मेरे स्पून स्टैंड में ही होता है हमेशा, तो जब भी मुझे याद आता है तुरंत ही मैं उसमें नोट डाउन कर लेती हूँ ताकि मैं भूलूँ नहीं। और वैसे ही यहाँ पे मैंने वर्मीसिली डाला था, वो भी ख़त्म हो गया था तो उसको भी मैंने लिख लिया था। तो Grocery list मैं ऐसे ही प्लान करती हूँ। पहले तो मैं मंथली सारे ग्रॉसरीज़ ले आती थी, पर अभी मैं जैसे जैसे मेरे ग्रॉसरीज़ ख़त्म होते हैं उस लिस्ट के अकॉर्डिंग ही मैं लाती हूँ एवरी टू वीक्स और थ्री वीक्स। और रीज़न बीइंग क्योंकि यहाँ पे इस घर में स्टोरेज कम है और इतना सारा रखने की यहाँ पे जगह नहीं है और फिर ओवर स्टॉकिंग भी हो जाता है। और इस घर से इंडियन स्टोर नज़दीक है, टेन मिनट्स ड्राइव में ही है। और एवरी टू वीक्स तो हम वेजीज़ लाने जाते ही हैं और तभी कुछ और ग्रोसरीज़ मुझे ऐड करनी हो तो तभी मैं उन्हें ला देती हूँ। और इजीली रख भी रखने की भी जगह हो जाती है और ओवर स्टॉकिंग भी नहीं होती है। तो आजकल तो मैं ऐसे ही कर रही हूँ, जब कोई ख़त्म हो जाता है ग्रॉसरी तो उसी के बाद मैं लाती हूँ या ख़त्म होने से थोड़े दिन पहले ला के रखती हूँ, ऐसे स्टॉकिंग नहीं करती हूँ। और अगर आपका घर दूर है, इंडियन स्टोर बहुत दूर है, then it's a different thing. जब मैं फ़र्स्ट टाइम यूएसए आई थी तभी हम आ, मैं एशविल में थी और वहाँ से वहाँ पे कोई भी इंडियन स्टोर नहीं था। वहाँ से हम दूसरे गांव में जाते थे, ऑलमोस्ट एक वन डे ट्रिप जैसा होता था। तो तभी उस टाइम पे हम टू टू मंथ्स का जो ग्रॉसरी है वो लेके आते थे। So it totally depends on how it works for you. पे मैंने पीनट्स भी रोस्ट कर लिए थे, तिल मुझे रोस्ट करके रखने थे, वो भी काम हो गया था। और ये जो हम तड़के के लिए मैं रेड चिली यूज़ करती हूँ वे लास्ट के बचे हुए थे, तो उनको भी मैंने ग्राइंड करके घर में ही चिली फ्लेक्स बना दिया था। तो आज बहुत सारा काम हो गया था, dhaniya powder बनाया, jeera powder, चिली फ्लेक्स बना दिया, पीनट्स रोस्ट कर लिए, साथ ही में तिल मुझे रोस्ट करने थे वो भी हो गया। तो Grocery list भी मैंने बना ली थी। काम करते करते जब भी मुझे याद आता है पेपर और पेन वहीं पर रहता है तो जल्दी से मैं नोट डाउन कर लेती हूँ। और इसी तरह मैं जो है मेरा Grocery list प्लान करती हूँ।
और आप कैसे करते हो मुझे कमेंट्स में बताना। और बस मैंने मिक्सर को तभी के तभी अच्छे से क्लीन करके वाइप करके रख दिया है। पहले तो वेट टिश्यू से मैं वाइप कर दूंगी और उसके बाद एक ड्राई टॉवल से मैं उसको क्लीन करके रख दूंगी। ये मिक्सर ऑलमोस्ट पाँच साल पुराना है, पर अभी भी ये बिल्कुल नया दिखता है। और जब भी मैं इसे यूज़ करती हूँ उसको क्लीन किए बिना मैं नहीं रखती हूँ। ऐसे करने से वो हमेशा ही क्लीन और नया दिखेगा। और लंच भी हो गया था, गैस और सिंक भी मैंने क्लीन कर दिया है। और काउंटर टॉप क्लीन करने के बाद वो जो वेट टिश्यू है उस टिश्यू को डिस्कार्ड करने से पहले मैं डस्टबिन को एक बार अच्छे से बाहर से पोंछ देती हूँ, क्योंकि डस्ट उस पर जम जाता है। उसके लिए अलग से टिश्यू यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उसी टिश्यू से मैं एक बार उसको अच्छे से वाइप करके फिर उसको मैं डिस्कार्ड करती हूँ। तो
और मैंने रिसेंटली होली स्पेशल पूरन पोली और आमटी की रेसिपी शेयर की है मेरे चैनल में। अगर आपने चेक नहीं की है तो do check out, very easy recipe है, detailed recipe with tips and tricks मैंने शेयर की है।
वीडियो में अगर कुछ भी अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक, कमेंट और शेयर भी कर दीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected, take care, bye bye.